नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं Kargawal Misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सीरीज नंबर 14 को। मैं बात कर रहा हूं rpsc के द्वारा करवाए जाने वाले इंटरव्यूज, जो कि sub inspector यानी कि उप निरीक्षक भर्ती 2016 में 511 पदों के लिए करवाए जा रहे हैं। हाल ही में अगर बात करें तो जो इंटरव्यूज में यहाँ पे मेंबर के द्वारा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस क्वेश्चंस की अपन इस सीरीज में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो rpsc मेंबर के द्वारा कैंडिडेट से पूछा जाता है, रानी कमलावती कौन थी और इसका संबंध किससे था। मैं आपको बता दूं ये कैंडिडेट जो है इसी एरिया से बिलोंग करते हैं, इसीलिए यहाँ से इनसे इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है। मेवाड़ एरिया से बिलोंग करते हैं। तो इसके आंसर की अगर मैं बताऊं तो आप लोगों को पता होगा ये मेवाड़ की एक रानी थी जो आक्रमण के समय केवल 500 सैनिकों के साथ ही एक वीरता से मुकाबला उनका किया था। और ये जो मुकाबला था राणा की मृत्यु के बाद में हुआ था, जो अहमद शाह से इन्होंने ये युद्ध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अमरचंद भाटिया का संबंध किससे है? ये भाटिया की जगह भाटिया था। तो मैं आपको बता दूं इनका संबंध अगर बात करें तो ये बीकानेर के रहने वाले थे। इन्होंने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई व तात्या टोपे को अपनी संचित धनराशि देके यहाँ पे उनकी सहायता की थी। और ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे जो कि राजस्थान की तरफ से पहले स्वतंत्रता सेनानी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो मेंबर के द्वारा पूछा गया क्वेश्चन, जब उदय सिंह चित्तौड़ छोड़ के उदयपुर के जंगलों में या फिर पहाड़ियों में चले गए थे तो उस समय चित्तौड़ के किले का कार्यभार और उसकी रक्षा की जिम्मेदारी किन दो सरदारों के हाथों में वो देखे गए थे जिस समय अकबर का आक्रमण यहाँ पे हुआ था चित्तौड़गढ़ के किले पे। तो मैं इसका बता दूं, इसका आंसर अगर राइट की अगर बात करें तो वो जयमल और फतेह थे, जो अकबर की सेनाओं से एक वीरतापूर्ण यहाँ पे मुकाबला भी किया और अपने किले का रक्षा भी की। इसी दौरान इन्होंने अपने प्राण भी त्याग दिए थे, यानी कि शहीद हो गए थे। जयमल फतेह यहाँ पे इसमें शहीद हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, राजस्थान पुलिस में आप किस प्रकार से एक नया परिवर्तन लाने की कोशिश करेंगे जब आप राजस्थान पुलिस में सेलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो कहा गया था कि सर मेरे द्वारा यहाँ पे नई तकनीकी और कौशल का नवाचार करने की कोशिश होगी। नेक्स्ट न्यूज नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे अगर आपके रहते आपके अधिकारी किसी से रिश्वत लें और ये चीज़ आपको पता हो, आप किस प्रकार से रिएक्ट करेंगे। तो यहाँ पे उत्तर की अगर बात करें तो सबसे पहले मैं उन्हें समझाने की कोशिश करूंगा और उसके बाद में आवश्यकता अनुसार कानूनी कार्रवाई उनके ऊपर करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो चलती ट्रेन में अगर आपसे कोई जबरदस्ती यहाँ पे करे तो आप सबसे पहले इसकी खबर किसे देंगे। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर ट्रेन में उपस्थित सुरक्षा बल, जो कि यहाँ पे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के रूप में यहाँ पे होता है।
और यहाँ पे कुछ हेल्पलाइंस भी हैं जो आप लोग यहाँ पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो अगर आपके क्षेत्र में कोई व्यक्ति शराब पीकर उत्पात मचाए तो आप सबसे पहले इसकी रिपोर्ट जो है वो किस के पास में करेंगे? तो मैं आपको इसका आंसर की अगर बात करूं तो इसके आंसर जो है सबसे पहले मैं अपने स्तर पर उसको समझाने की कोशिश करूंगा। अगर उसके बाद में वो नहीं समझता है तो मैं एक कानूनी कार्रवाई के अनुसार पुलिस को यहाँ पे रिपोर्ट करूंगा। नेक्स्ट अगर बात करें तो आप पुलिस से, पुलिस में क्यों आना चाहते हैं, यानी कि आपका इंटरेस्ट जो है राजस्थान पुलिस में क्यों है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सभी से पूछा जा रहा है, आप लोग अपनी लेवल पे इसकी तैयारी कीजिएगा। अपनी रुचि और योग्यता को देखते हुए यह राजकीय सेवा मेरे लिए एक अच्छा ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो हाल ही में पश्चिमी बंगाल में कौन सा चक्रवात यहाँ पे आया था? अभी हाल ही में आपने देखा होगा तो पश्चिमी बंगाल यानी कलकत्ता में जो अभी हाल ही में जो चक्रवात आया था लॉकडाउन के आसपास, मैं आपको बता दूं वो एम्फोन चक्रवात, चक्रवात उसका नाम था, एम्फोन इसका नाम था। आप लोग ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ को पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो आप लोग देख पा रहे होंगे जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना किसके द्वारा यहाँ पे की गई थी? मैं आपको बता दूं इनकी स्थापना अर्जुन लाल सेठी के द्वारा की गई थी, जो कि जयपुर के रहने वाले थे। 1905 में इन्होंने इसकी स्थापना की थी। इन्होंने राजस्थान के पहले क्रांतिकारी के रूप में हिंदू मुस्लिम एकता के रूप में भी इन्होंने काफी प्रयास किया। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो भारतीय संविधान के अनुसार आपके कितने अधिकार यहाँ पे संविधान में दिए गए हैं? तो मैं आपको बता दूं टोटल यहाँ पे जो अपने राइट्स हैं वो छह हैं, जो कि कुछ इस प्रकार से हैं: समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्र धर्म का अधिकार, कल्चरल और एजुकेशन का अधिकार, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज का अधिकार, राइट टू अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशंस का अधिकार। ये सभी जो हैं अपने राइट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन में गिवन है। सातवां कॉन्स्टिट्यूशन राइट जो है अपने पास में वो था प्रॉपर्टी राइट, जो हाल ही में उसको हटा दिया गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे टोटल अपने पास में छह ही अधिकार यहाँ पे संविधान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो मूंगफली का सबसे ज्यादा उत्पादन कहाँ होता है? ये कैंडिडेट बीकानेर साइड से बिलोंग करते थे, तो उन्हीं के एरिया से यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। मैं आपको बता दूं बीकानेर के, बीकानेर के लूणकरणसर के अंदर जो मूंगफली का उत्पादन है वो भारत में काफी अच्छा होता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये कैंडिडेट इकोनॉमिक्स फील्ड से हैं, तो जीएसटी का पूरा नाम क्या है? मैं आपको बता दूं जीएसटी का पूरा नाम गुड एंड सर्विस टैक्स है, जो कि हाल ही में वेट जो पहले लगा करता था उसको हटा के जीएसटी अप्लाई किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो पाम रोजा का संबंध किससे है?
तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सर ये है एक प्रकार की घास है जो कि मुख्य रूप से एक सुगंधित रूप में होती है और आप इसका कंपेयर अगर बात करें तो खश है, इससे भी इसका रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो पुलिस को अधिकारियों के साथ में किस तरह का बर्ताव यानी कि व्यवहार करना चाहिए और किस प्रकार से उनके साथ में रिएक्ट करना चाहिए। तो मैं आपका इसका आंसर बता देता हूं, हालांकि आपको अपने अकॉर्डिंग ही इसका आंसर बनाना है क्योंकि सभी के क्वेश्चंस के आंसर जो हैं सिचुएशनल के अलग-अलग हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मेरे द्वारा दिए गए आंसर आप भी दो। तो यहाँ पे कानून को ध्यान में रखते हुए ईमानदार और दयालु का भाव हर आम आदमी के बीच में राजस्थान पुलिस का होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो हाल ही में किस महिला आईएएस ऑफिसर को यंग लीडर ब्रिक्स के सलाहकार के रूप में यहाँ पे चुना गया? आप लोग जानते होंगे काफ़ी ये न्यूज़ में रही है, जो गंगानगर के अंदर अभी सीईओ पोस्ट पे कार्यरत हैं। मैं बता दूं वो टीना डाबी है, जो हाल ही में टॉप फर्स्ट में भी आईएएस क्वालिफाई किया था इन्होंने सिविल सर्विस को। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो गोगुंदा की पहाड़ियों से कौन सी नदी का उद्गम यहाँ पे होता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। मेंबर ये जो कैंडिडेट जो हैं इसी एरिया से बिलोंग करते हैं, इसीलिए इनसे रिलेटेड यहाँ पे गोगुंदा से संबंधित यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं आपको बता दूं वो राइट आंसर जो उसका है वो मानसी वाकल नदी जो है वो गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो मेवात का क्षेत्र कौन सा है, यानी किस क्षेत्र के अंतर्गत मेवात का क्षेत्र आता है? मैं आपको बता दूं उसका जो राइट आंसर है वो अलवर और भरतपुर का जो क्षेत्र है उस एरियाज को मेवात का क्षेत्र यहाँ पे राजस्थान में कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान पुलिस की मुख्य कमी आपके हिसाब से क्या है और आप इसको किस प्रकार से दूर करेंगे राजस्थान पुलिस में सेलेक्ट होने के बाद में? देखिए सभी अगर अपन मैं आपको बात करूं तो कमियां तो काफ़ी हैं, लेकिन आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सिचुएशनल के अकॉर्डिंग आंसर देना है। मैं आपको बता दूं जो मुख्यतः मेन कमी जो है वो तकनीकी का अभाव, जिससे ट्रेनिंग समय पे ना होना और समय पर घटनास्थल पर राजस्थान पुलिस का नहीं पहुंचना एक बड़ी समस्या का ये चिन्ह है। नेक्स्ट अगर बात करें तो संवैधानिक रूप से rpsc किस प्रकार की संस्था है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन पूछा गया है मेंबर से कि rpsc जिसमें आप इंटरव्यूज देने आए वो किस प्रकार की संस्था संवैधानिक रूप में है। मैं आपको बता दूं ये संस्था एक संवैधानिक आयोग है, संवैधानिक आयोग के रूप में है, जो राज्य का एक बहुत बड़ी सिलेक्शन कमेटी हो, सिलेक्शन बॉडीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो हाल ही में हुए विकास दुबे का एनकाउंटर आपके हिसाब से क्या ये एनकाउंटर सही था? कैंडिडेट के द्वारा कहा गया सर कानूनी रूप से ये एक सही कदम था और हर अपराधी के साथ में ऐसा कदम राज्य सरकार के द्वारा उठाया जाना चाहिए। काफी अच्छा क्वेश्चन था, आप अपने हिसाब से भी इसका आंसर बना सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो पुलिस अधिकारियों को जेल में कैद क्यों करती है, यानी पुलिस जो है, सॉरी अपराधियों को, पुलिस अपराधियों को जेल में ही क्यों कैद करती है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। आंसर की अगर बात करें तो उनको कैद, जो जेल में कैद करने का मुख्य कारण ये होता है कि समय के अनुसार उन पर निगरानी रख सके, ताकि वो एक नए अपराध की तरफ ना बढ़ सके और ना ही वो खुलेआम अपराध कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपकी निगरानी में अगर आपके थाने में किसी कैदी की हत्या हो जाए तो आप सबसे पहले किस प्रकार का कदम यहाँ पे उठाएंगे और क्या आप सबसे पहले किस प्रकार से प्रतिक्रिया करेंगे? यहाँ पे जो आंसर इसका दिया जाता है, सर अपने सबसे पहले मैं अपने उच्च अधिकारी को सूचित करूंगा इस मामले की और उसके बाद में घटना ए वारदात की जांच पड़ताल भी करूंगा और पूरी इसकी जांच पड़ताल के बाद में एक के रिजल्ट्स पे पहुंचेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो महिलाओं पर हो रहे अनेक प्रकार के अत्याचारों को आप किस प्रकार से देखते हैं, यानी आपके हिसाब से जो अभी हाल ही में महिलाओं पे अनेक प्रकार के अत्याचार होते हैं, अनेक प्रकार के इनके ऊपर जो गलत नज़रों से इनको देखा जाता है, तो आप इसको इस प्रकार में इस प्र, में किस प्रकार से आप इनको देखते हैं? तो मैं आपको बता दूं, संवैधानिक रूप से ये सभी एक कानूनी अपराध है और जिसके अंदर से एक सख्त सजा, सजा का प्रावधान होना चाहिए, ताकि हर कैंडिडेट जो भी ऐसा अपराध करे महिलाओं के अगेंस्ट तो उनको एक संवैधानिक रूप से, कानूनी रूप से एक अच्छी सजा मिल सके, ताकि नेक्स्ट कैंडिडेट ऐसा ना कर पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कोरोना किस तरह की बीमारी है, यानी कोरोना कैसी बीमारी है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। कोरोना से काफी क्वेश्चन यहाँ rpsc मेंबर के द्वारा पूछे गए हैं। लगभग अगर बात करूं तो अभी तक जो कैंडिडेट के द्वारा जो इंटरव्यू, जो मेंबर के द्वारा इंटरव्यूज करवाए गए हैं, लगभग यहाँ पे 50 से 60 क्वेश्चन जो है वो कोरोना पे पूछे गए हैं। मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर वायरस जनित बीमारी कोरोना वायरस है। Next question again, corona virus किस अवस्था में यहाँ पे है, यानी प्रेजेंटली जो कोरोना है वो किस अवस्था में यहाँ पे है, मृत है या फिर जीवित अवस्था में है? तो ये जो कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सर कोरोना जो है एक जीवित अवस्था में है, जो कि एक वायरस के रूप में एक बॉडी से दूसरी बॉडी में आसानी से फैल जाता है। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करेंगे तो सामान्य व्यक्तियों में पुलिस का डर काफी यहाँ पे रहता है, यानी कि मैं आपको यूं क्वेश्चन बोलूं कि आम व्यक्तियों में पुलिस का खौफ काफी ज्यादा देखने को मिलता है, क्या ये बात आपके हिसाब से सही है? तो कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया दिया जाता है, सर ये बिल्कुल गलत है। पुलिस का भाव एक सामान्य व्यक्ति में सहयोग करने जैसा होना चाहिए और इसमें किसी प्रकार का डर भाव नहीं होना चाहिए और उनका व्यवहार जो है काफी एक सौहार्दपूर्ण भी होना चाहिए आम जनता के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे ये कैंडिडेट साइंस बैकग्राउंड से हैं, इनसे पूछा जाता है जनरेटर क्या होता है।
तो मैं आपको बता दूं, जनरेटर एक साइंस का टर्म्स होता है जो मुख्य रूप से एक ऐसी डिवाइस होती है, एक ऐसी युक्ति होती है जो कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करने के लिए उपयोग में ली जाती है। और मुख्य रूप से ये एक साइंस का एक डिवाइस होती है जो साइंस में अपन कक्षा नाइन्थ और टेंथ में इसको काफ़ी पढ़ भी चुके हैं। अल्टरनेटर, जनरेटर, ये सभी जो डिवाइसेस होती है ये साइंस बैकग्राउंड से है, क्योंकि ये ये कैंडिडेट जो थे ये साइंस बैकग्राउंड से है, इनका ग्रेजुएट किया हुआ है जो बी बीटेक रूप में, तो इनसे इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट इन्हीं से क्वेश्चन पूछा जाता है जो भारत की फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, यानी भारत की आवृत्ति कितनी है। तो ये कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, हालांकि ये राइट आंसर दिया जाता है, मैं आपको बता देता हूँ भारत की जो फ्रीक्वेंसी है यानी आवृत्ति है वो 50 हर्ट्स है। 50 हर्ट्स पे ही अपने जो भी इलेक्ट्रिकल टूल्स हैं वो ऑपरेट होते हैं। अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो क्या पुलिस के द्वारा अपराधी को रात को पकड़ सकते हैं, यानी रात के समय में क्या अपराधी को आप पकड़ सकते हैं? तो आप सोच के इसका आंसर दीजिएगा, मुझे मेरा कंफ्यूजन है इसमें। मेरे आइडिया से ये अपन किसी भी अपराधी को छः बजे से बजे के बाद यानी शाम को छः बजे के बाद गिरफ्तार नहीं कर सकते। अगर अपन को गिरफ्तार करनी है करना है उसको तो एक विशेष परिस्थितियों में वारंट के साथ ही अपन इसको गिरफ्तार कर सकते हैं, अन्यथा उसके उसको अपन छः बजे शाम को छः बजे बाद गिरफ्तारी के आदेश के रूप में नहीं गिरफ्तार कर सकते। आप लोग भी देख लीजिएगा इसके उत्तर को, मुझे थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है इसमें। नेक्स्ट अगर कॉमन क्वेश्चंस की बात करूं तो सभी इंटरव्यूज में पूछा जा रहा है, जो सभी मेंबर के द्वारा ये पूछा जाता है, कॉमन क्वेश्चन है, आपको आता भी होगा। Class tenth, twelfth, graduation, post graduation, आपकी हॉबीज और आपके आइडल पर्सन्स कौन से हैं, इनके बारे में एक अच्छी से ओवरव्यूज का स्टडी करके जाइएगा, ना कि डीप पढ़िएगा, एकदम फ्रैंकली आप लोग पढ़िएगा। सभी क्वेश्चन सामान्य पूछे जा रहे हैं, कोई भी क्वेश्चन ऐसा टफ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पुलिस प्रशासन के द्वारा लगाए जाने वाले कर्फ्यू क्या होता है। हाल ही में कोरोना वायरस में काफ़ी टाइम आपने लॉकडाउन और कर्फ्यू की घटनाएं काफ़ी सुनी होगी। तो मैं आपको बता दूं, कर्फ्यू जो होता है मुख्य रूप से जिला कलेक्टर के पास में इसके पूर्ण अधिकार होते हैं और सड़कों पर मुख्य रूप से पुलिस ही यहाँ पे तैनात दिखती है। आमजन को बाहर जाने की सलाह नहीं दी जाती, यानी आम आदमी इसमें अपने जरूरी कार्य भी बाहर नहीं जा सकता। अगर आपको इंपॉर्टेंट काम है तो आपको परमिशन लेनी होगी डिपार्टमेंट से, उसके बाद ही आप कर्फ्यू एरियाज में आउट हो सकते हो, बाहर हो सकते हो। और इसके डायरेक्टली जो पावर होते हैं वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर और अपने पास में जो एसपी होता है, सुपरिटेंडेंट पुलिस होता है, उनके हाथ में यहाँ पे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज का अगर बात करें तो मारवाड़ का प्रतापी राजा कौन था? काफी अच्छा क्वेश्चन है, आपको आता भी होगा। ये जो प्रतापी राजा थे ये चंद्रसेन थे, जो कि इनको मारवाड़ का भोला बिसरा राजा के नाम से भी जाना जाता है, जो कि मारवाड़ के रहने वाले थे और इन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी। हालांकि ये 1570 में अकबर दरबार जब लगाया गया था नागौर में, तब ये उपस्थित थे।
तो मैं आशा करता हूं आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपको बता दूं इस वीडियोस को आप लोग अपने ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा, ताकि सभी कैंडिडेट को राजस्थान पुलिस में जो आने को इच्छुक है उनको इंटरव्यूज़ की जानकारी हो सके और उनको भी पता लग सके किस प्रकार मेंबर यहाँ पे कैंडिडेट से क्वेश्चन पूछता है। तो मैं आशा करता हूँ इसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और बेल आइकन्स को दबाना ना भूलें और लाइक भी करें। Thank you, धन्यवाद।